Good morning all India radio और राज्यसभा के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत। अगर all india radio के अंदर न्यूज़ की बात करें तो एक न्यूज़ है, डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट बात की गई है मतदाता दिवस के बारे में और the big picture के अंदर राष्ट्रपति के संबोधन के बारे में। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ जो है हमारे पास वो defence research development organisation DRDO has conducted the successful maiden launch of Akash NG. Akash NG का मतलब new generation missile from integrated test range of the coast Orissa से किया गया है और ये सरफेस टू एयर है। सरफेस टू आकाश धरती से ऊपर जाएगा आसमान की ओर, तो कॉमनली याद रहेगा, तो इसको ध्यान रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। देखो, राष्ट्रपति ने जो बात की है, अभिभाषण हुआ है, उनमें कोविड से हमने किस तरह से लड़ा, किस तरह से हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर थी और हमने इंफ्रास्ट्रक्चर को धीरे-धीरे बिल्डअप किया, या फिर हमारी अर्थव्यवस्था को किस तरह से पटरी पर लाया जा रहा है, या फिर राष्ट्रपति का जो अभिभाषण था हमारे इकोनॉमी को रिवाइव किस तरह से करना है, राष्ट्रपति जी ने बहुत सारी चीज़ों पे प्रकाश डाला है। तो और कुछ खास पॉइंट नहीं निकलता है इससे। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। वोटर्स डे के बारे में बात की गई है। वोटर्स डे कब मनाया जाता है तो आपको पता है 25 जनवरी को। और ये 25 जनवरी को क्यों? क्योंकि 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ था, लेकिन एक दिन पहले 25 जनवरी 1950 से जो है सो ये इलेक्शन, इलेक्शन कमीशन बन गया था। इसलिए यहाँ पर एक बात जो ध्यान रखने वाली बात है कि हमारा उम्र जो है सो पहले मतलब सबका उम्र 21 ईयर था और हमारा देश पहला पूरे वर्ल्ड में ऐसा कंट्री कह सकते हो जिसको सबको, सबको मतलब 21 साल से ऊपर वाले को जो है सो वोट, मतलब मेन या वुमेन सबको वोटिंग देने का अधिकार दिया गया। हालांकि बहुत सारे कंट्री में सिर्फ मेल को मिलते थे, कुछ सेक्शन को मिलते थे, लेकिन हमारे डेमोक्रेसी में एक बहुत बड़ा अच्छा उदाहरण आप कह सकते हो। सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट आया था 1988 में। इस तरह के ऑप्शन में प्रीलिम्स बनते हैं। सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट, इसमें 18 वर्ष वोटर्स की, वोटर्स का एज कर दिया गया और 2011 से वोटर्स डे मनाया जा रहा है। और एस बी प्रोग्राम हो, S B double A, double E P जो सिस्टमेटिक वोटर्स करके हैं, एजुकेशन करके, तो एजुकेटेड किस तरह से लोगों को किया जाए, किस तरह से लोगों को पहुंचाया जाए। देखो जैसे कि सिर्फ वोटिंग कार्ड हो उसी से आप वोटिंग, उसी से आप इलेक्शन, इलेक्शन नहीं आप वोट दे सकते हो, ऐसा नहीं है। पासपोर्ट होगा तो भी चलेगा, और भी 2-3 क्राइटेरिया है, तो ये अवेयरनेस वगैरह बढ़ाना चाहिए। तो ये बातें ही कही जाती है और कुछ खास निकल के नहीं आता है। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.